किरन देवी जी को आएं और सम्मानित करें जोड़दार दानिया अब मैं माने जिलादीकारी महदे से निविदन करूँआ कि अपने विचार भी हम लोगों के सामने रखें बड़े हर्ष और गौरव का विशेह है कि आज मैं यहां एक ऐसी नारी को सम्मानित करने आया हूँ जो इस जिले में इस गाउं में एक विकास की किरन बन कर आई है जिनोंने यहां नारी को शक्ति परदान की है और विकास में आ रही अर्चनों को दूर किया है औरतों में, बेटियों में और व्रद्धों में एक विश्वास पैदा किया है और जीने के एक बहुती शांदार और सकारात्मत तरीके को सामने रखा है सक्चाई की ताकत और आत्म विश्वास की ताकत से लोगों को और हमको रूबरू कराया है और मुझे इस बात की खुशी है कि ये सब मेरे जिले में मेरे जिलादीकारी रहते हुआ है और मैं इस देवी के कारियों का गवा भी हूँ और कहीं ना कहीं इसमें सायक भी रहा हूँ और आज उनका प्रसंशक भी हूँ और मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि प्रत्येक जिले में अगर एक किरण हो और एक ऐसी नारी हो तो उस जिले के विकास को कोई नहीं रोग सकता और अंत में मैं शुब कामनाई देता हूँ उस परिवार को और इस गाओं को जिसकी ये बहु है और नमन करूँगा उन माता पिता को जिन्होंने इनको जनम दिया और ऐसे संसकार दिये धन्यवाद जै भारत जै नारी शक्ति मैं निवेदन करता हूँ श्रीमती किरन देवी से के वो यहाँ आए और अपना सम्मान ग्रहन करें क्राम ऐसे बहु है कि रंबवा कि इताफ कि रंबवा कि आंबवा किरान दावर! किरान दावर! अब मैं किसान उज्जुला प्लान्टेशन उत्तर प्रदेश के स्थेहने देशाक तुरी सीपी सिंग जी से निवेदन करूँगा कि हो आएं स्रीमतिक रन देवी जी को सम्मानित करें जोर दाड दानिया अब मैं करन्देवी जी से भी निविदन करूँगा कि यो आएं और अपने विचार रखें हुआ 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 हु अरे इसने तो मूँ बीन ठक राख्या फिर मैं घुंगट कैसे खोल लूँआ मुझे लगे या मेरते पहले ही तयार बैठी है कहीं मैं ही तो लेट ना हो रा या तो रेडी एक दम यह क्या कर रहे है आप क्या बत्तमीजी है यह बत्तमीजी मन्य कौन सी बत्तमीजी कर दी भई तू मेरी बहु है मैं बड़ा गली मैं किसी को छेड रहा हूँ पर यह क्या तरीका है पहले हमें एक दुसरे से बात चीत करने चाहिए कम से कम एक दुसरे से जान पेचान तो कर ले जान पेचान? अरे जान पेचान और अक्की है जभी तो ब्या होया है ब्या हमारे परिवार वालों के मर्जी से हुआ है उनकी पेचान से हुआ है हमें भी तो एक दुसरे को जानना चाहिए हमारी होबीज क्या है हगीज? अरवे मैंने तो सुना हगीज बगीज जब बच्चा होया जब जरूत पड़े है तू पहले हगीज मांग रही है कुछ होन तो दे पहले हगीज नहीं होबी आदतें पसंद ना पसंद अरवे तू पसंद है जबी तो बहा हुआ है पहले तो आप मुझसे तू करके बात मत कीजी तू ना कहूं तो और के कहूं? अरवे तू मेरी बहुए और बहुते तो ऐसे ही बोला जावे ये क्या मतलब हुआ कि ऐसे ही बोला जाता है पत्नी अरधामी नहीं होती है उसके इज़त करने चाहिए अरवे तो इज़त करने का ये मतलब थोड़ी है कि मैं तू ये चाची ताई कहन लग जाऊँगा कहूआ तो भावी हाँ जब कोई बच्चा बच्चा हो जागा जब मैं थोड़ा ओठाल बोल ले करूआ अब तिल्लू की मम्मी के बनाया है हे भगवान अरे छोड़ भगवान भगवान भोटेम बरबाद हो लिया तू आजा ये क्या पागलपन है आजा आजा के अलावा और पे तो बहुत सारी बाते होती है अरे और की बात करनी है जबते तो हम बात ही कर रहे है तू बतूनची दिखे है मुझे लगे हमें पहले एक दूसरे से अच्छे से परिचे तो कर लेना चाहिए अच्छा अर देख मेरा नाम विकास है और मैं हरपाल का लोंडाओ और तेरते अभी भ्यावयार तेरा आदमी हूँ और तू रोमेज की छोरी है बता और के परिचे हो देखिए परिचे में सबसे पहले अपना नाम लिया जाता है और पिताजी के नाम के आगे श्री लगाया जाता है अरे बाबा श्री भी लग जगा ये काम तो बाद में भी हो जागे पहले वो काम तो करो जिसकी निया भ्या होया है शादी सिर्फ उसी काम के लिए नहीं होती है शादी तो दो लोगों और दो परिवारों का पवित्र बंधन होता है जिसमें दो परिवार एक दूसरे के सगे संबंधी बनते हैं दो लोग जीवन में एक साथ चलने के लिए हमेशा तयार रहते हैं पर तू एक होण का दे रही है मैं तो इतनी देर ते एक होना चाह रहा हूँ देखिए हमने पढ़ाई इसली नहीं की कि हम मुर्खों और जाहिलों की तरह अपने जीवन को जीए और हमारे आसपास हो रहें गलत कारियों का हम विरोध भी ना करें उन्हीं ठीक भी ना करें विकास बेटा सो जा औरना पहली रात में इसमें दो लग जांगे देख मैं सो रहा हूँ तेरा यू लेक्चर खतम हो जा तो बता दिये अजीब इंसान है बेटी कहां जा रही है माजी कुछ काम कर लूँ ना बेटी तू बैठ जा एक दिन तो जाई वाई कुई है तू काम करेगी तो यह गाम वाले हमें क्या कैवेंगे माजी अब तो यह मेरा गहर है और मुझे यह कल भी काम करना है तो किना आसपी शरू कर दो मा बेटी तू बैठ जा यह गाम वाले मूँ देखन को आ यह तेरा माजी आप बैठो आए आप माजी अब आप बैठो काम मैं करूँगी बहुतो मुझे कुछ जादे चलाग लग रही है कहां से शरू करो कहां से शरू करते हूं यहां से शरू करते हूं जावरन अरे सुहाना सफ़ अरे देख नहीं रहे चेरे पर ठकान साफ साफ दिखाई दे रही है अरे भाई रात केके हुआ हमें भी कुछ बता दे अरे भाई रात तेरी सुहाग रात थी बता तो कुकर कुकर रहा हिसाब किताब अरे बतानी ना चारा हम भी पूछ के छोड़ेंगे पूरी रात ना सोन दियोगी हां तू भी देख लेता क्या सोन ना दियोगी अरे हमें तो तू ही बता दे बजनुमान ये देख ही लिया होगा केक के हो या अरे होना के था कदी के पसंद ना पसंद बताओ और बता दी तो मुझसे भी पूछो और हां तू कह दी तो आप तो हमारी बेज जती कर रहे हैं और भाई फेर उसे के कहना पड़ेगा आप है आप बगु को भी आप कहेंगे तो बड़े सरम की बात है यार अरे हां हम कहेंगे आप हमने कदी अपने बाप को तो आप कहीना आए ज्यादे करेगी तो दो लगा दूआ मैं तो रात ही लगा देता परमका चल नहीं नहीं आई है भाई हमें भी आप ही कहनी पड़ेगी हमसे ना आजा थारे खरो मा कैसे बेठी है नुई बेठी हूं बेता इतेरी बाव काम करनी न देरी आप ही करती फिर है यह गाम की ओरत मूँ देखना आ रही है मानी नीरी मेरी तो मन न दो भातेरी समझा ले बड़ी पागले चल तू रोटी ले आप कि क्या कर रहे हैं आप भैस की धार काड रहा हूं दिखता न रोटी खा रहा हूं तो हाथ तो धोलीजे मेरे हाथ बिलकुल साफ हैं देख कोई बात नहीं है फिर भी हाथ दोलीजे जब साफ है तो क्यों धोलूँ क्योंकि हमारे हाथों में छुटे-छुटे किटानू होते हैं जो हमें दिखाई नहीं देते और खाने के साथ हमारे पेट में चले जाते हैं जिससे इंसान बिमार हो जाता है पहले तो होए ना तेरे आने ते हो जागे किटानू है देखिए सामी मारी भैस बंद रही है ये तो कभी ना खाने ते पहले हाथ दोती ना खाने के बाद हाथ दोती ये तो ना होती बिमार बिलकुल सही बात है लेकिन उससे खाना हाथ से तो नहीं खाना पड़ता और उसकी साफ सफाई का ख्याल इंसान को ही रखना पड़ता है वे तो देखे भाई गोबर करें भाई मुथते हैं हाँ ठीक है पर आप हाथ दूलीजी पो देखे पिता जी भी तो हाथ दूरे हाँ जबी तो बिमार पड़े रहें तीसरे दिन कदी जुखाम कदी नजला कदी खासी अले हमारे खासे जुखाम तो उमरते हैं अब तक तो हाथ ना धोए बाउगे कहने से धूले बड़ी आफ़त है भई लाओ भई एक ग्लास पाणी लिया पर पानी आप खाने के साथ मत पीना तो कद पीना पानी कम से कम एक घंटे बाद अब पानी भी हम इसते बूच के पीऊंगे के तू दिये कैसे पीना है यह डाक्टर नहीं है के जो हर बात यह बताओगी यू कि बतावेगे हम बताओंगे क्या करना है इस घर में देखो जी यह बाट ठीक ना है एक दिन आई कुई है सारा काम करती फिराया और मने करने से मान रही नहीं और देखो कैसे चवड़ चवड़ बोल रही है सही बात है दो चार दिन अराम ते बैठती जो काम करने के वे तो करना रही मास्टर नहीं बन रही है कौन से काम अब आप कहां चले अब कहीं जाओ भीना मैं चले जाना पर मेरे साथ कुछ काम तो करा दो काम मेरी माने तो कदी मेरे पकरवाया नहीं तू पहले दिनी करवान लगी ठीक है माजी ने नहीं कराया हुबा तो कोई बात नहीं लेकिन अब तो आप अपने सेमेदारी समझो ए बहु से जान दे कोण सा काम है समय करवाया लूँगी माजी कुछ भारे समान है वो उठवा देंगे अपने पिया के संग मेन के धर्ती अंबरसी अपने पिया के संग मेन के नदिया सा अरसी हरी प्रेम लहर में गुड़गुड़गो देखाऊ उरे साखेर बारी जाओ उरे साखेरे लग गई लाग पिया के मेरे मन में सया के मेरे मन में बारी बारी जाओ सास ससुर संग बढ़ के बिटिना जैसी जेट जिठानी संग बढ़ के बहना जैसी हरी पावन मन से घर को सर्ग बनाओ रे साखेरे वारी जाओ रे साखेरे लग गई लाग पिया के मेरे मन में सया के मेरे मन में बारी बारी जाओ अपनी ननद संग मेल के गंगा जम नासी फिर सबरिष्टों को दिल से निभाओ रे साखेरे वारी जाओ रे साखेरे लग गई लाग पिया के मेरे मन में सया के मेरे मन में बारी बारी जाओ बड़े से घर में मैं तो बड़े के बिटी आजी च्यारे से घर में प्लीज मैं बहुत अब यह मुझे सोने दो यार अच्छा भ्या हो या भ्या जैसी तो कोई बात ही ना मेरी गेल हूं तो काम करवा रही वा तेरे पर हाँ भई ब्या के बाद तो काम करने पने काम अरे जो काम सबते पहला होना चीए था उसको तो जिकरीनी आंड दे रही वा यार बुरा मत मानी है पर हमें तो ऐसे लगए जैसे उसके किसी और से चैटिंगो शही कह रहा भई आजकल ऐसा भी हो सके के पता अरे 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 अप यहां से क्यूँ आ रहे हैं यह पर टोड जाएंगे सिस दो मिनट का रसता है आख वहां से आ जाते हाँ आ जांगे और यह क्या कर रहे हैं आप? के कर रहा हूँ? यह उठाईए यहां से और कहां गेर हूँ फिर? ये उदर डाल के आओ डस्बीन में चाहिए उठाएए अब किधर? महाचा के हाद्धों के आईए उदर और अगर आपको पानी पीना हो तो पीने का पानी वो मटके में रखा है अब आप कहां चले? मैं जा रहा हूँ धनपाल के चोतरे पर तास खिलना तास बाद में खिलना पहले मेरे साथ कुछ काम करा दो अरे काम कल करवा तो दिया सारा अब की है? अरे कल का काम अलग था, आज अलग है आज की है? आज हम बाहर के सफाई करेंगे सफाई? देखिए सफाई कितनी होतो रही है या घर के सफाई के सांस सत बाहर के सफाई भी बहुत जरूरी है अरे घर की बहुत है बस रहन दे तू देखे आप हमारी बात तो सुनते नहीं है कम से कम परधान मंत्री जी की तो सुन लिजी परधान मंत्री की हम क्यों सुना जब वो महारी नहीं सुनता हिसाब बराबर परधान मंत्री जी ने सच्छेता अभियान चलाया है जिसके लिए वो खुछ सड़कों पे उतरे हैं ज़ाडू लेकर अरे ये नेता पबलिक का बेगूब बनावे हैं समझगी ना कोई ज़ाडू आडू लेकर ने उतरता वो ऐसे नेता नहीं है वो सच में बहुत अच्छे नेता है सफाई पर पूरा ध्यान रखते हैं तू रिष्टेदार है के परधान मंतरी की मैं रिष्टेदार हूँ आपकी पत्नी हूँ आपकी और आपको मेरे साथ चलना ही होगा पस अजीब हो रते बई अरे के रॉला रुका मचा रखा भई देखे ना पिता जी मैं इने भाय के सफाई के लिए बोल रही हूँ यह मना कर रहे है क्यों भई? जब यू कह रही है तो जाता क्यों ना? ठारी ने भी लगवाई के कदी जाडू ठारेप है अरे हमारी ने तो तेरे पे भी ना लगवाई कभी तो यह माश्टर नी मेरे गड़े में घाल नी जरूरी थी के? भाईया यू तो आपने अपने कर्मों का फल है और सभी को भगतना पड़े जा बेटा जा जा जारू लगा बहु खड़ी देख रही है जा मैं उदर साफ कर लेती हूं आप ये कर लीजे अरे क्या हो रहा हूं हो करें जब नहीं नहीं बहु आओ है दो चार दिन चमक दिखाई करें अरे अरे बाई यू के हो रहा रहा रहे के चल रहा विकास भाई सुचता भियान चल रहा दिखता ना बाई अगर भ्यां के बाद ऐसे अरे इसे देखका तो मेरे भी कपकपी चड़े है उस रात वाले ब्यान का के रहा अरे उसका तो मेडम जिकरी नियान दे रही पिर कैसे बनेगी बाद कैसे के बनती आज जादे टेंटे करी तो दो लगा दू हमें हाँ अरे क्ये खुसर खुसर कर रहा हूँ क्या ची कुछ न हम तो इसे बुलान आए थी अरे इचोखा काम कर रहा है तुम जा के ताची खेल होगे है जब कर देखर माई है चुन्दी की परभास करकर रग दी माची के लड़ाई सी कह हो रही है पॉन दो लड़ाई तमसे बंदर चलो तो तेरे ओड़ी सपाई यू जग्गा होगा अपनी बाउटों पीट रहा होगा तू के लिए उनसा लेकिन माची क्यों उतो उसका रोज का काम है भाई इसने भी जीवन नरग बना रहा खाल पवू का लेकिन उसे कई रोट तक ज्यूने को रर्टेगा उसे है? जो कई रोक्या उसे गाली देगा भगा देव लेकिन हमारा समाज किसलिए है बहुत रोख तू मदे जाओँ तुझे भी उसराप पी गाली डेगा भगा देगा जान देना जितनी तेज जारिया उतनी जल्दी उल्टी भी आओगी साली कमी ने तुस्से मैं ने इतनी बार कह दिया मेरा आगब बोला ना कर तो बोला ना कर ओरत आदमे की पैर की जुत्ती होती है जुत्ती और जुत्ती पैर में येची लगती है समझी जुत्ती नहीं होती औरत, सरका ताज होती है औरत, घर की शान होती है और आप इनके साथ ऐसा सुलूग कर रहे हैं? मेरी बहू, मैं कुछ भी करूँ, तू कौल रगती है? वो गर्ववती है और आप इनके साथ ऐसा सुलूग कर रहे हैं कोई दुरगटना हो जाए तो हो जान दे दुरगटना मेरा बालक मेरी बहू मारू यह जो करू मेरी मड़ी चलिए यहाते नही नही आई यह सरम कर रहा हूँ किसी भी तरीकी की हिंसा किसी का निजी मामला नहीं हो सकता और आप जैसे लोग ऐसी बेतुक की दलिल दे कर कभी किसी बेबस नारी पर या तो घरे लोग इंसा करते हैं या फिर कभी कुछ और करते हैं फिर हम क्यों इस समाज का हिस्सा है, कि यहां पर हो रहा अत्या चार। जब किसी का निजी मामला हो सकता है। और आप, आप क्यों अप्य हैन कर रही हैं इनके दुर। मर्द है मेरा, इससे ज्यादे के कर सकता ह। पिठेगा तो पिठलूँगी। इससे जादे के कर सके है औरत एक औरत फिर्फ एक औरत जो चाहे कर सकती है औरत आगमी से पिटने के लिए नहीं होती है वो उसकी जीवन में भागीदार हिस्सेदार और बराबर की हगदार होती है जब औरत घर को संभाल सकती है तो वो समय आने पर इंद्रा गांधी मनकर दे मेरे सामने तुमी से छूप कर तो दिखाओ क्या कर लेगी तू हमारे सम्विधान में एक औरत को कई सारे अधिकार दिये गए जो आप कर रहे हैं उसके लिए धारा 319 के सहर आपको जेल भी हो सकती है औरत की बेज़ती करना उस पे जूटे आरोप लगाना उसके लिए धारा 499 जिसके लिए दो साल तक की सजर है दहेज की मांग करने वालों के लिए धारा 498 ए है जिसके लिए आजीवन कारवाद भी हो सकता है औरत के साथ अशलीलता करना धारा 294 उसको गाली देना धारा 509 और औरत के सांथ जबनदस्ती संबंध बनाना या संबंध बनाने वालों के लिए धारा 376 है और जब कानून औरत के सांथ है तो तुम जैसे घटिया लोग औरत का कुछ नहीं दूराता है और आज के बाद अगर तुमने इने कुछ कहा न तो आज तो सिर्फ धाराएं बताए हैं अगली बार ये तुम पर लगवा भी दूँगी तुझे के ज़र होती है तूसरान के लड़ाएं में जाने के? माजी और कोई भी हो किसी की भी हो हमें उस पे हो रहे अत्याचार का विरोत करना चाहिए बस बस सुन ली तेरी किसी की लड़ावड़ाई में जाने की जरूत नहीं और घर मेरा आज से जैसे बहु वेटी रह करे हैं माजी तो क्या करें उन्हें वही सब सिखाए गया है वो पिचारी तो अनपर है कानून भी नहीं जानती अरे तू कानून के चक्कर में जादे मत पढ़े देखो जुन करने वाले से बड़ा पाप का भागी जारी होता है जुन सहन करने वाला और जुन होते देखने वाला उससे भी भड़ा तो तू हमें पढ़ाना आई है के? मैं पढ़ान नहीं रही देखो हम सामाजिक पढ़ानी है हम सामाजिक पढ़ानी क्यों है? ताकि हम एक दूसरे के सुक्तुप में काम आ सके और अगर एक औरत होके में एक औरत के हक के लिए नहीं लड़ सकती फिट तो लाना थे मेरे औरोथ होने पे भाई हमारे तो अबस के अनस से जुबान लड़ाने हमारे पता नहीं है कि इसकी इतनी जुबान चले भाई या के कह वे मेरी तो कुछ समझ में आता नि मारे में नायत ना दिमाग आप यहां क्यों बैठें सोना नहीं है क्या हाँ आज आँगा मैं बस सोना ही तो है मैं जानती हूँ आप दिन वाली बास से नाराज है पर आप ही बताए कि किसी पर होड़ा हाथ ते अचार देखकर कैसे चुप रहे जाए और वैसे भी हमारे अधिकारों के साथ साथ हमें अपने कर्टब्यों का भी तो ध्यान डखना चाहिए तेरे सब कर्टब पडोसियों की नियाई है क्यों क्या मैं कभी अपने घर के कामों से पीछे हटी हूँ आप ही बताएए लो बई कर लो बात इस्त अच्छा चल अब उठो और अंदर चलो दूद पिल आजाओंगा मैं करना के है बस सोना ही तो है हाँ सोना ही तो है अच्छा किस बात पर कौन सी धारा लगे तरने यही बात सिख़्ी है कि यह कुछ और भी सिख़्ा है आपको क्या लगता है मुझे और कुछ नहीं पता चलो अब आप जल्दी से खड़े हो जाओ और अंदर चलो के जल्दी है बस सोना ही तो है बस सोना ही नहीं है और भी कुछ है हाँ हाँ आपको क्या लगता है, मैं आपको प्यार नहीं करती या फिर मुझे आपकी प्यार की जरूरत नहीं चलो, अब चल दी से खड़े हो जाओ और अंदर चलो कोई धारवारा तो ना लग जागी आप मेरे पते हैं आपकी मेरे उपर और मेरे आपके उपर कुछ हग भी तो है है हे भगवान तन्हे सुनी तो पर थोड़ा लेट कैसे लंगडारी है जानवरो आप अच्छा हाँ भाया अधिस बभव को इसके गर मिला के लाना क्यों अरे भाया हमारा होक रहे ऐस है यह रीत रिवाज है ठीक है ठीक है ट्यार हो जाए बस मैं आरहाँ पापाजी पापाजी नमस्ते पापाजी नमस्ते पापाजी यह लेजे जैसा मुझे मेरे पापा ने बनाया है बेटे मारी छोई कुछ नियम कानूल वाली है पर अधान मत्होईयों पर दिल की बहुत अच्छी है अच्छा चलो अंदर भी चलो आओ बेटा जीती रहो आँ राम राम पिता जी ठीक है सब भई जीती रहे पनी रहे दूद्धन आँ पूता फलो चलंदर इस कमरे में आप यहां गन्ना चूस रहे हैं तो यह छोपते किसी तसले या टोकरे में डाल देते यहां गड़ी में भी रह हां तो पड़े रहन दे बाहर की सफाई भी बहुत ज़रूरी होती है आप उठाईए ने उतसले में डाल के आईए चल मैं उठा दूँआ उठा दूँगा नहीं अभी उठाईए चल ठीक है आज तु कुछ भी उठवा ले अरे भाई उतो इभी बी तसले ठाण रहा अरे भाई यह भी तो सूप ड़ी दिख है के रहा पेस्ती भी होई अभी धार ही चल लहा है देखनी दे मेडम लंगडा रही है अच्छा तो यह बात है आ आ आ आ आ आ आ आ आ आ। आ आश्यो दीवी आशा दिदी क्या हुआ आशा दिदी आई भर गई मुझे दड़ दोर आए आपके साथ कहा है वह दाई को भुलाने कही है और आपके पती वह जार उपी एपड़े है आप यह खड़ी-खड़ी क्या देख रहे हैं चल्दी सजाए टेक्टर लेके आए हम इन्हें होस्पिटर लेके चलेंगे अरत आई गई तो एदाई को भुलान बैदाई पर विश्वास नहीं कर सकती हम इन्हें लेके चलेंगे हम क्यों लेके चलेंगे इनके घरवाले लेके जांगे इन्हें जब हम इंके पास है तो यह हमारा कग्त भी बनता है कि हम इने लेकर चले ताँ उो आप चलदी यह चाहिए दख्ते लेकर आये या वहुने अर्स्पताल लिया ही इतना खर्चा होगा कहां से होगा आसा के पती कौन है जी मैं हूँ लड्डु मंगाली जी लचमी आईए बेटी हुई आपके ज़र दिखें छोरी के होने में प्रट्य खिलाई जामें के क्यों नहीं ताई जी थैंक यू डॉक्टर आशा दीदी और बच्चा कैसा है दोना ठीक है बच्चा कमजोर है मा में खून के कमी है और दोनों का खाने पीने का धियान रखें कर दो पताना कौन से करन महारे आ गया है जो महारे छौरी हुई ताई जी छोरा छौरी में कोई फर्क नहीं है आज कैसे फरक नहीं पड़ता सिर से लेके पाँ तक फरक ही फरक है अलो जग्गा जाकर छोड़िया कला गोड़ता है जो जीव अनवर के बोश से बचना चाहता है बस करो आप आप मुझे से बड़ी है मुझे शर्माती है आप कैसी सोच पर दूसरों के मामलों में नेतागीरी करनी अलग बात है जब खुद के छोड़ी होगी तो पता चर जागा ताईची अगर मुझे लड़की हुई न तो मुझे ज़्यादा खुशी होगी आप देख ले न आप भी यहीं और मैं भी यहीं थारा होगी तुम घुशो लियो हमें न बिल्कुल भी छोड़ी होने से खुशी अरे भीया खुशी हो या गम हो थारा चोड़ी होगी तम जानो और थारा काम जाने चल भई महारा काम हो लिया खतम हाँ तम जाओ हम अपनी कुमारा या छोड़े शर मई आती आपको ऐसा बोलते हुए आपको बेटों के लिए बहू चाहिए बच्चो के लिए मा चाहिए भाई के लिए बेहन चाहिए पर लड़की किसी को नहीं चाहिए अगर बेटी ही नहीं होगी तो अब्दुलकलाम नरेंद्र बोदी, कपिल देव, सचिन तेंदूलकर और भगत सिंग कहां से पैदा होंगे वो बेटी आई हैं जो आज विदेशों में जाके हमारे देश का नाम रोशन कर रहे हैं पशी मलिक, पीवी सिंदू, गीता बबीता, सायन नहवान, और किरन बेदी और अगर उस बच्ची को कुछ हुआ न तो आप लोगों की रिपोर्ट करने वाली मैं हूंगी मैं ध्यान रखना आप लोग और हाँ वो बच्ची आपकी बेटी है आपकी पोती है उसे प्यार से पालिये उसे मारिये मत क्या पता कलको वो बड़ी होकर कलपना चावला क्या मैरिकॉम बन जाए बेटी बचाओ पेटी पढ़ाओ आज यही हमारे देश की जरूरत है आपकी बच्ची आपकी जरूरत है आपकी बच्ची आपकी जरूरत है अरे भाई सरकार किसी की भी आओ तारे एक से हैं यह बोट मांगन तो आवे खेर दिखाई भी ना देते यह अरे बात तो सही है अरे मारे देश के नेता काम करते ना तो मारा देश आज अमेरिका से भी आग्या होता आप लोग जब देखो सरकार को दोस देते हैं आप लोग खुद क्या करते हो कभी सोचा है आपने आपके देश के लिए क्या करता भी होने चाहिए कभी ध्यान दिया है आप लोगोंने इसी सोच के कारण गलब लोग आगे आते जारें अच्छा के स्कूल के बच्चे ऐसे क्यों गूमने हाई इने मत गूमन दे कोई धारा बता दे इने भी प्रधान जी को नल ठीक कराना चाहिए उन्हें कोई कुछ बोलता क्यों नहीं तु बोल दे जाके हाँ मैं ही बोल कर आओंगी या फिर आप अरे हम क्यों बोल लेंगे जिनके बच्चे पड़ें वे अपने आप बोल लेंगे ये सिर्फ उनकी जिम्मेदारी नहीं है जिनके बच्चे पड़ें ये हम सबके जिम्मेदारी है क्या ऐसी सोच रतने से हमारा दे चाहेगा अमेरिका से आगे बै यार पुचल मे आओ कि यह बहु काहां गांड ती रहे तो तन्नक ऐसे महारे सारे गाम में थोतू करवा रखी है माजी किसी की सहायता करना क्या गलत काम होता है किसी के दुख में काम आना क्या गलत काम होता है गलत हो यह सही हो हमें ना कराने काम आज के टैम में कोई भला ही ना देता है देखे ना बुडिया कैसे उल्टी सुद्धी बोल रही थी कौन क्या बोलता है हमें ये नहीं देखना है हमें सिर्फ अपना काम करना है हमने दनुझानी क्या पड़ी लिख की बहुआवेगी अर गर कुछी मालेगी तु तो पूरा गाम कुछी मालती फिर है माजी मुझे मेरे माबापने सही को सही और गलत को गलत कहना सिखाया है तूसरों की सहाईता करना सिखाया है उनके दुखदर्द में काम आना सिखाया है और मैं बस वही कर रहे हूँ मुझे ना पता तेरे माबापने के सिखाया अच्छी हाँ, हमारी तो बस किया ना तेर से जुबाल लडानी अरे भाई, आज तक इस गाम में मारे सामने कोई लड़की नी बोली और या, हमें पाठ पढ़ा के चली गई भाई, मुझे तो चालू पुर्जा लगे अरे पहली राथ विकास को आथ भी निलगाने दिया अच्छी हाँ, रिंकु को तो अपने पाज में ठालिया अरे मेरे तो कई बर चुक्ती काटी चुक्ती अरे जब तेरा जुगाड हो जाना भाई, तो हाथ पैर हमारे भी दिलवा दिये इस भैति गंगा में अरे मुझा जगा कते ही खर सक्षे, हाई अरे हमारे भी ließन आ रही आज भी ना रही Навी क्यों? और हो के आरी है, जदी भाग रही हो सब के आली है भाई आ रही हमारे ना मैंने तार हटा दिया है, इसले भी भ laugh नहीं आ रही है तार हटा दिया? क्यों? अरे, जब हमारे मीतर लगा है, तो हम मीतर से बिजली जलाएंगे मीतर था कितना बिल आऊओगा, पता तुझे, तिरा बाप भरेगा मेरा बाप क्यों भरेगा, आप भरेगे हाँ, होट बड़े बाप की बैटी है न, जब बिल बर के बिजली जलाएंगे मा जी अगर हम बिल नहीं दे सकते न, तो हम बिना बिजली देंगे, लेकिन हम चोरी की बिजली नहीं जलाएंगे तू पागल है के सब जड़ा मैं, हम न जड़ाऊंगे तो की हो जगा जैसा सब करते हैं, वैसा ही हम करेंगे, अगर हम दूसरों को सुधारने के बज़ाए, खुच को सुधारेना, तो सब सुधार जाएंगे कर लो इस मूरक का क्या करो, ऐसी पागल तुमने याई देखी है, जो फिरी के पैसे दिवान मन रही है मा जी ये फ्री के चीज़ नहीं है, सरकार इसके लिए करोड़ों और वो रुपया खर्च करती है, अगर सब फ्री के बिजली चलाएंगे, तो सरकार कब तक बिजली देगी बाई हमें तो पता ना तू केचाव है, ऐसी अकल किस काम की जो अपना ही नुकसान करे सुनो सुना आज आपको प्रधान जी के यहां जाना है अभी क्यों प्रधान का भी तार अटा काना के वो सडक और स्कूल का नल खराब है, उसको ठीक कराना है, उसके लिए बोल कराना है अरे वे उनका काम है वे अपने आपकरा देंगे हम क्यों नेता बन रहे है हाँ हाँ यह उनका ही काम है, इसलिए तो बोल रहे हूं आप जाके उनको बोल कराईए जाईए अब बढ़िया चल रहा वसल वसल सब ठीक है बहुत बढ़िया और बाई तेरे? बिलकुल बिलकुल सब बन्नावणसब गिरिया अरे बस नभी जीता रहता राम-राम जी राम-राम भाई आव विकासा तू कभि दिखाई देति है ना तू दो चुनांव में दिखाई दे भा प्रधान जी चुनाओ में तो बहुत जोल लगा दे बाई चुनाओ में बहुत महनत करे हैं यो सही कह रहे हो प्रधान जी जब से इसका ब्या होया यो तो घर हो रहा है बहार का काम तो इसकी बभु दिख्खा है ताओ तुझे सुद्धी साध्धी ताई मिल रही है अभी तुझे पता ना मैं कौन सी तोब समाल रहा हूँ जिस दिन उसके एडे में आगे ना पता चल जगा तुझे बै सुना तो हमने भी बहुत कुछ है पर चल छोड़ तू बता परदान जी गाम की सड़क खराब हो रही है और स्कूल का नड़ खराब हो रहा है अच्छा तो तो तम उने बनवा दो बै इस बात की सुकर तो हमें तेरे से जादा पर क्या करूँ पिछे ते पैसे ही ना आ रहे कैसे बनवाँ परदान जी जब पैसा आओगा जब बनवा दियो बाई बिलकुल बनवाँए और हमारा कामी क्या इसी काम के लिए तो तुम ने मुझे परदान बनाया यू बात तो है परदान जी चलो ठीक है परदान जी अब मैं चलता हूं राम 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 अरे यू कब तर सड़कों की फिकर करने लग गया बताई तो परदान जी या फिकर इसकी नहीं है किसी और की है ए ये क्या कर रहे हैं आप मैं आप से पूछ रही हूं क्या कर रहे हो ये थारे को दिखाएं दे तो तार के रहे हूं मैं आप बिजली की चोरी कर रहे हैं हमें चोर बता रही है 25 बी की जमीन है वहार है हम क्या चोरी कर रहे है कटिया डालके बिजली जलाना चोरी ही होती है कटिया डालके सेरा कहों जला रहा तुझे बस हमीं चोर दिखाए दे रहे हैं चार दिन की आई बहू, हमें चोड बता रही है, थारे गिनाया कटिया, पहले उना रोक ले सबसे पहले मैंने अपना ही तार हटाया है, उसके बाद ही आपको बोला है ठीक कर आपना उतार लिया, दूसरों को क्यों देख रही है अरे सुनो, कहां जा रहे हो, ये कटिया हटाओ पहले न उतारता, ऐसी जरेगी माईजा इक तो, जिस पर रुकर रोब लो आप कटिया उतारते हैं या फिर मैं पुलिस को फोन करूँ तू कोन है पुलिस को बलाने वाली, ठारा कुछ ठालिया मैंने सरकारी किसी भी चीज की चोरी करना जुर्म होता है फिर तू सरकार रेके, सरकार जाने हम जाने, बोट दिरका में निताओ को, हम तो नो ही जलावेंगे ठीक है, तो मैं अभी पुलिस को फोन करके बुलाती है अरे, आप के नए राड़ा बोधिया यूँ? क्यूं क्या हुआ? तू सत्वा ते क्यों लड़ रही थी? देखिए, मैं सबसे बहले आपको ये बता दू, मेरा काम किसी से लड़ने का नहीं है तो फिर के हो रहा था, वा? वो हमारा पड़ो से बिजली जोरी कर रहा था, बस मैं उसे समझा रही थी अरे, बिजली का तारी तो गेर रहा होगा, तेरा तो कुछ न बिगाड रहा था? आप लोग समझते क्यों नहीं है, बिजली जोरी करना सरकार का नुकसान करना होता है अरे तो सरकार का नुकसान नो इसकी सारी जुम्मेदारी तेरी है के मेरी नहीं है हम सबकी है हमें समझना चाहिए ये देश का नुकसान है अरे यार अपना बला तो होना रहा तू देश का बला करने की रहनी दे जाद है माश्टर निमत बढ़े तुझे तो जो बोलना है बोल देवे, समाज में हमें बेठना पड़े, फिर ये बात हमें जेल नहीं पड़े, मैं क्या कभी किसी को गलत बात बोलती हूँ, मैं तो वही बात बोलती हूँ जो सही है, अरे बाबा तू हमें माफ कर दे, तू अपनी अच्छी बात किसी को भी मत बताये करे, कोई ना सुनना चाथा है आजका लिए बात, और ज्यादे हो कने बात करनेका, तो तो अपने बाप के हां चली जा, महां कर ले निताकिरी अरे भाई, विकास है के प्रधान जी, हाँ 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 है आ जाओ प्रधान जी, राम-राम राम, राम, भाई राम, ROB तेनी दश्मान राम, अरभ तम ने सदबा कैसे प्रिसान कर रखiva तेरी वो कुलिस उपला रही कही है मैं बताती हूँ ये कटिया डाल कर बिजली जलाते है जो की कानोंनी अपराद है कोई बात ना बहू जलान दे अगर सारा गाम जला रहा है तो प्रधान जी आप उसे रोखिए आप प्रधान है जिम्बेदार है ये क्या कह रहे हैं आप इन्हें चोरी सिखा रहे हैं और देश का नुकसान कर रहे हैं आप जैसे लोगों के कारण ही तो देश का भटा बैठता जा रहा है और देश में भेष्टाचार बढ़ता जा रहा है के वक्री है तू ये प्रधान जी है हमारे इजद्दार आदमी है तू इन्ते बोल कैसे रही है पर अब तुमी देख लो भाई मैं तो इस गाओं का भला चाहूँ सही कह रहे हैं प्रधान जी जा तू बित्तर आप थोड़ी देर चुप रही है और सुनिये प्रधान जी कि जितनी भी अवैत कटिया है ना कि सब आप उतरवाएंगे वर्ना मैं आपको बता दू विद्धु चोरी करने पर अधिनियम 2003 के तहट धारा 135 में केस दर्ज होता है और मीटर से छेट छड़ करने पर 138 भी में मुकत्मा चलता है तो चितनी जल्दी हो सके ये सारी कटिया आप उतरवा दीजिए वर्ना मैं पुलिस को इंफॉर्म कर दूँज़े देख लो भाई अब के करना इसके हिसापशन तो सब अपनी अपनी कटिया हटा लो अर्ना हटाते हो तो तुम्हारी मरची मैं तो गाओं के साथ हूँ चलो में चलो एक बात बता तुझे सारी छिज़ों की धारा पता तुवश्कील है कि हाँ बो तो पताई है और जो ये ना मानने तो तु क्या करेगी गाम का सामना करेगी मा जी ओला पला करना इसे अपसर्व नहीं होती अच्छी बात बताना और अपने समाज को सुधारना उससे भी अच्छी बात होती अगर ये लोग नहीं मानेंगे तो इन्हें पकड़वाना ही पड़ेगा हैं तो एक काम कर जल्दी अपने घरू जा मारे बसकी ना इतना लपड़ा देलना पहले तो मैं आपको बता दू कि इस पूरे दुनिया में मेरा और कोई घर नहीं है सिर्फ यही है और आप सब मेरा परिवार हैं तो इस परिवार को जीन क्यों ना देरी तू अरे यूना जीन दे यह तो सबका पूरा पणवार गए हमें अरे जो होगी देखा जाएँ चल चल जब मैं नहीं डरती तो आप लोग क्यों डरते हैं अरे तू राणी लक्षमी बाई है कोण है तू जो तू ना डरती और सुनो आप भी अपना विजली का बिल जमा करके आजाओ कितनी बड़ी आप अतनी देख्यों कि किसी नहीं या अच्छी बबबाई विकास की बताओ सारे गाम में कटियत रहा दिये अब बिल भढ़ते रहो हर महीने सौधरी अरपाल के छोरे के बहु को बोलने की तमीजना ऐसी पड़ाय लिखाई से के फादा जे कोई की लाज सरम ना पता ना के के धारा गिना बे उसे लाज सरम बोलने की तमीजना सही बाद सही बाद कर आए बिल जमा करियाया पांच हजार रूपे लग गे और प्रधानची ने सड़क और नलका क्या कहा बनवा देंगे जब पैसे होंगे हाँ ठीक है लेकिन आप इतना गुस्सा क्यों कर रहे हैं तो गुस्सा ना करूँ तो तेरी आरती उतारू एक हम ही है जिनका पूरे गाम में ड्रामा बन रहा है और वो विचार परधान आया था समझान उसके ही पीछे पड़गी तुझे पता ना कितना दिलदार आदमी है वो अब दी रात को भी खड़ा रहे है त्यार मारी निया और चुनाओ में घर-घर मिठाई भी जवाव है घर-घर और दारू की तो छूट कर दे है और दारू पिलाने वाली के आप तारिफ कर रहे है तो 20 लाक रूपे लगाए चुनाओ में 20 लाक वही तो बुराई की असली जड़ है जो पृतियासी चुनाओ में पैसा लगा रहा है वो बाद में पैसा कमाना भी तो चाहेगा और फिर शुरू होते हैं गलत काम पैसा कमाने के लिए और जो गाओं की विकास के लिए पैसा आता है न वो जाता है इनके तीजोरियों में और गाउं रह जाते हैं, ऐसे क्या है अरट तुझे पता ना है, बहतेरे काम करवावे हैं वो हाँ, देख तो रही हूँ, ना सडके हैं, ना खड़ंजे हैं, नल खराब हैं, इस्कूल की तो इन्होंने दूर दसा कर रखी, पूरे गाउं को इन्होंने गलत रहा पे लगा रखा है मुझे तो बैसके रहने के लक्षन लगनी रहे, या कि हमारे रहे होगी, और नहीं तो हमें भगानी पड़ेगी दिकास की ओ को तो कहीं ळ्याज ईना है, हाँ, चोटो अड़वी सरम हblock है ये, ल्याज सरन दया हे इना, ल्याज सरम ही ना तो जुगत बिडानी पड़ेगी जुगत। अरे पधान जी, बड़े बड़े सेरों सो ने डरें, और एक ओरत से डर गए। अरे वो ओरत नहीं है सुखी, सेरनी है सेरनी, और उसकी ताकत है उसकी सच्चाई। फिर के अलाज है उसका। वोई तो सोच रहा हूँ सुखी, वोई तो सोच रहा हूँ, तुझा विकास को लब बुला के है। ठीक है मैं अभी जाता हूँ और विकास को लेकर आए। किस है मुझे? हाँ तुझे है। प्रिकास अरे मैं सोच रहा हूँ तुझे एक बढ़िया सा ठेका दिलवा दो जिससे चार पैसे तेरे भी बढ़ जा यो तम ने बहुत बढ़िया सोचा परदान जी अरे इसली लेते जो पार्टी रखी है तेरे लिए पर एक दिक्कत है कैसी दिक्कत परदान जी अरे दिक्कत या है हम तो सोच रहे तेरे भड़े की पर ऐसा ना हो वो तेरी गरवाली नर्ट जा और फिर तु यार कामी न करे अरे उसकी ऐसी तेसी परदान जी मनने उज़े कही बर समझा लिया अक मारे परदान जी बहुत बढ़िया इंसान है बड़े दिलवा रहे हैं जी मैं तो अब लोज में दो चार जमा देता परवाज साड़ी धारावारा की बात करे कदी साड़ी पकड़वादे फिर तो हमी छुड़वाते फिरोगे अरे तु नू चिंता मत कर क्यों जुगी तेरे लिए तो मैं बैठा हूँ ना तुझे पता निये अगर गाम में सबसे ज़्यादे किसी का सम्मान है ना तो वो थारागर है थारागर तेरे पिता जी कभी जम मुझे मिल जाना तो सबसे पहले राम राम तेरे पिता जी को करूं मैं और यू सवारा गाम मुझे करे और मैं तेरे बाप को करूं यार यह उगी परदान जी तुम बहुत बड़ी आदमी हो अरे विकाज तू अपने मुनाफे के पैसे ले मेरे तैर पहले ही ले ले अरे ले तो सारे ही ले अरे परदान जी थारे मारे बीच में इनकी कोई आहमियत ना है पर मुझे एक सर्मिंदगी की बात होगी कैसी सर्मिंदगी वह जो मेरी बहु है ना वह धारे सामी बोलगी बसी आए रे कोई बात नहीं पड़ी लिखी एक थोड़ा बहुत तो कुछ बोल लेगी और हमें तेरे पर पूरा भरोस है तू से समझा लेगा मैं तो परदान जी किसी दिन उसे ऐसी ढंगते समझा दूआ रेप्टे इतने मार दूआ इतने मार दूआ सारी पड़ाई भूल जाओगी पर नहीं बस रेप्टे बेप्टे तो रेण दे भाई बस तू से समझा दिये क्यों सुगी परदान जी मैं तो उसे ऐसी समझा दूआ परदान जी अग उसके खांदान लोगी समझ में आ जागी साली मारे परदान जी क्या के बोल रही है कुछ माहानी न रही तमैं वेकूप मान रही है कदी के परदान जी लेटरिन खा गया कदी के परदान जी खड़न जे खा गया बताओ मारा परदान जी लेटरिन क्यों खाओगा पैंसन क्यों खाओगा मारा परदान जी तो दावत मैं परदान जी उसे समस्जाने वाला हूँ अब दाव मारे परदान जी को बेकूं मान रहे है मैं उसे मैं उसे मुझा दूँ हूँ तीक हो गया प्रदान जी बहुत बड़िया जाली केवे तो सही है गाम में कोई नाली नहीं खड़ान जानी यू साला है तो प्रदान बदमासी किताब पढ़ रही है किताब कौण सी रामैन पढ़ रही होगी धाराई पढ़ रही होगी आपने शराब पी है आप पी है तो मुझे आपसे ऐसी उम्मीद नहीं थी तुम्हें मुझे उम्मीद भी थी है को वाल है प्रदान जी से रास्ते और नल की पूछे आपने है कोण सा रास्ता कोण सा नल है इसकूल करनल और गाउं का रास्ता हा आच्छा वो वो तो बनवा देया परदान जी ने रास्ता एक्जम वो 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 नल पाणी पाणी देरा हूं नल पाणी देरा अच्छा हा जा देख देख के आऊ ठीक है खाना लेके आओ खाओगे सुनो उठो में खाना लेके आती हूं सुनो तुमसे तुमें इस पर सुभबात करूंगे है तुमसे हूं मिद्विती है को माले है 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 में अब डरा दिया तरने तो, अब डर ना सीख ले, अच्छा, तू चाय ले आज, चल ठीक है, बैठ, मैं ला दिया, आज कहां चली गई, दिखाई भी ना देरी, बताओ, मुझसे रात को छूट बोल रहे थे, कि नल भी ठीक हो गया है, और रास्ता भी सही हो गया है, पर यहां तो, कुछ भी ठीक नहीं हुआ, अब मुझे ही प्रधान जी कहां जाना पड़ेगा, वहीं जाती हूँ आज भा कहां गई, कोण, वाई धारा देवी, मुझे ना पता बैया, तू जान या उजान, सारा काम घर का निम्टा के पता ना कहां चली गई, कहां गई होगी, जिस बव बेटी गई एक बार घर से भार पाउं लिकर जाना, फेर वह रुखती ना, हैं, तैम है, अहें भी, शुधार ले उसे, अनी बाद में रोवेगा, अरी, तू चिंता मत करे, उसे तो मैं ऐसी शुधार दूँआ, हुभी के याद राखेगी, अरे, हम या या रही ता यसा लग रहा, उस Benson तू तू ज़े ही सुधार देगी, अरे, हमें भी सुधार देगी, अरे, त तो देखती रहे देखिए तुम्हें प्रधान जी ये सारी बाते आप गावं के भोले भाले लोगों को समझाइ किजिए मुझे नहीं क्योंकि केंद्र आर राज्य दोनों सरकारों से लगातार पैसा आता है और उसकी पहली किष्ट कपका आ चुकी है बहुत जानकारी है तुम्हें बिल्कुल, जबी तो आपको कह रहे हूँ कि आप काम करा दीजे अच्छा, अगर मैं कहूं मैं काम नहीं करवा रहा, तो तू क्या कर लेगी? RTI आ? RTI? RTI मतलब Right to Information, सूचना का अधिकार प्रधान जी एक RTI लगते ही न, आपके सारे कच्छे जित्ती खुल के सबके सामने आ जाएंगे प्रधान जी गाउं में सडके, पानी, नल, खड़नजे, इन सब की व्यवस्ता करना आपके जिम्मेदारी है गाउं वालों को सच्छिता की ओर लेके जाना ये आपके जिम्मेदारी है प्रधान मंत्री और मुख्य मंत्री योजनाओं के बारे में गाउं वालों को बताना ये आपके जिम्मेदारी है ताकि गाउं के लोग उसका फायदा उठा सके, उसका लाब उठा सके बुज़र्गों की पैंशन आती है लेकिन वो पैंशन कहा जा रही है किसी को कुछ भी नहीं बता गाओं में फ्री सौचालै बनाने के लिए प्रधान मंत्री योजना से पैसा आता है कितने सौचालै बनाये आपने और सिर्फ यही नहीं एसी कई सारी योजनाएं, कई सारी बातें हैं, जो केंजर और राज्य सरकार लोगों को देती हैं, पर आप, आप लोगों से बीच में ही खा जाते हैं, प्रधान जी, आप ये सारे काम करा दीजी, वरना मैं ये सारी बातें इन लोगों को बता दूँ, बताओगी, वह हमें ब प्रधान जी तो आप ही अच्छे प्रधान जी तो आप ही हमारी लेक अच्छे प्रधान और अच्छे इंसान हो जाएंगे नमस्कार तो मैं के कह रहा था था हूँ अक मैं ही जानू मैं कौन सी तोप सम्हाल रहा हूँ तुझे पता ना भी प्रधान जी मैं उसे समझा दूआ अच्छे प्रधान जी को गाओं की कुछ समस्याओं के बारे में बताने गई थी तू परधान के हाँ क्यों गई थी जब हम तेरे कहने ते जा रहे थे तो आप जातो रहे थे पर आप उन्हें कुछ बोलने के बजाए उनकी शराब पी के मुझसे जुट बोलने लगे कि सड़क बन गई है और नल भी ठीक हो गए है अरे हो जांगे तो एक दिन में हो एंके हाँ एक दिन में नहीं होते लेकिन अगर काम शुरू किया जाए तो तो हो सकते हैं वो तो पैसे खा के बैठे हैं तुझे जादे जानकारी है पैसे खा के बैठे हैं तू नेता है के या तेरी युम्मेदार ये सारे काम कराने की सार लेकिन किसी को तो फिरुबात करने ही पड़ेगी अरे जो करेगा कर देगा पर तू कहीं नहीं जाओगी समझगी ठीक है मैं नहीं जाओंगे लेकिन आप जाएंगे पर आपके जाने से होगा क्या वो आपको दारू पिला देंगे बात महीं खत्म आज के बाद आप दारू नहीं पिएंगे ध्यान लखेगा आप बैठी मैं आपके लिए नाश्टा लगाते हूं हाँ भूक उड़ा के तू खुआओगी पराम्थे दुस्मनी करवा दे सबते हमारी और सुनो कल आप मेरे साथ ब्लॉक चलेंगे ब्लॉक वहां क्यों वो आट किसी के कोई धारा पारा तो न लग जगी अरे नाना कोई धारा नहीं लग रही बस जानकरी मिल जाएगे ब्लॉक ही जाना आना थाने तो न जाना न हाँ हाँ ब्लॉक ही जाना है देख मैं तुझे फेर समझा रहा हूँ तुम मान जा मतना बैर बंधवाव है यही डर तो भष्टचार की जड़ है आप आईए हम अपनी गाउं की भले के लिए काम कर रहे हैं चली सहाब हैं अंदर चली सर नमस्कार जी नमस्कार करें सर मेरा नाम कीरन है मैं खेड़ी गाउं से आई हूँ सर यह मेरे आटी आई के अप्लिकेशन है मुझे इन विंदो पर आपका ध्यान चाहिए बैठिये न बैठिये न कुर्सी मज़ता में ने नी सर थैंक्यू थैंक्यू सो मच यह आटी आई क्यों लगवा रहे हैं आपको क्यों सर आटी आई लगवा नहीं सकते क्या हाँ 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 आपका पुरा अधिकार है ठीक है मैं इसको आगे भेज दूगा और इसकी पूरी जांकारी मिल जाएगी आपको थोरा समय लगेगा सर मुझे एक रिसीविंग कॉपी दे दीजिये हाँ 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 मैं दे रहा हूँ यह लीजिये थैंक्यू सर इट्स ओके अच्छा सर नमस्कार नमस्कार रुको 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 एक बार यह हो गया माता जी क्या हुआ माता जी इस भुड़ीया को मुद भी तो नी आती मारी च्छत्ती पे धरी रहे अपने बड़ो से ऐसे बात करती हैं आप तू मसिख affirm आँ में बड़ो से कैसे बात करनी है सारा गाउं जाने के तो कैसी है ये सास है आपकी और सास मा होती है ये कौन है तू हमें मा समझाओ सारे गाव में तो मुझोरी करती ती रहा है फर्दान देखते तू न बखसा न और आप अंदर छिपकर तमाशा देख रहे हैं मा की बेज़ती होता देख रहे हैं शर्मानी चाहिए आपको मा बाप और वरिष्ट नागरिकों के लिए अधिनियम 2007 के पहत कानून है कहो तो आपको धरे भी बताऊं शर्मा चल जितर चल या के कर रहे है जित्ती रहे बेटी चलो चलो माजी जित्ते चलो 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 मैं जरा स्कूल जाकर आती क्यों अभी स्कूल वाड़ों की के गलती है आप चलो तो मैं बस अभी आ रही रहा कोण आई थी अरे कोई आउरत आई थी आपके गोंसे प्रधान जी अच्छा के बोल रही थी अरे वो आटियाई लगा कर गई है आपकी अरे ये तो बताऊ कोण थी प्रधान जी आटियाई लगाने वाले का नाम गुप्त रखा जाता है जब तकूण की मर्जी ना हो मुझे सब पता कोण हो सकया है वो इसका सीधा से मतलब है आपका सारा काला चिठा खुल जाएगा अच्छा इससे बचने का के उपाए है पैसा उपर से नीचे तक सभी को पैसा खिलाना परेगा तब जाके बाद बनेगी पैसा पैसा खोड़ देगा आप देंगे मैं आच्छा जी तने घोटा ले हुए उसमें तो सभी स्थे दारते तो मैं अकिलना पैसे क्यों दूँ ये कोई बात हुई प्रधान जी तेरा मेर करने का टाइम नहीं है आटीयाइ लगी है हमें जांकरी देनी परेगी और लगाने वालेने चाहा तो इसकी जाच भी होगी जब जाच ही होगी तो पैसा किस बात का तुमें कुछ उपाए करो ये हमारे हाथ की बात नहीं है अब तो पैसा खर्छ करना परेगा रिपोर्ट पर बनवानी परेगी तब बात बनेगी ठीक है तो मैं जुगार करता हूं आप अपना तो काम करो उसमें कोई कमी ना रह जा ठीक है प्रधान जी कि अर्याय पाणी पर्दान जी का मःत रिंद कि इन्य अभड़ा करभी के का हूं इसे पता नहीं पर्धान क्या चीज होटती है जिसे बसाते हैं तो बसाते हैं और जिसे उजाते हैं तो उजाड देते है नमस्कार नमस्कार प्रस्पल साब बड़े घबरायवे लग रहे हो आजी परदान जी काम से एक वरता एक थी स्कूल में मुझे तो वो आपत लग रही है अरे तो क्या हुआ वो कम्पलेंट की धंकी दे गई है हमारी अरे तो क्या हुआ, कम्पिलैंड करने की धंकी तो दी है, कम्पिलैंड करी तो नहीं अजी मुझे तो अम उसके कहने सी डेल लग रहा है घबराओ मत प्रशपल साब, घबराओ मत, मैं बेटा हूँ न इसा अपस्टे तो आप भी बचा सक्ते हो प्रधान जी रस्पल साब उस ओरत का तो मैं वहाल करूंगा कि वह जीवल में सब कुछ काम करेगी पर किसी की कप्लाइंड नी करेगी गवराओ मत अरे आटी पार्टी के चीज़े हो भाई पता तो मुझे भीना है पर जरूर कोई खतरनाग चीज़ है हाँ यह बात तो सही है परदान अधिकारी प्रिंसिपल सभी भागे भागे फिर रहें सभी के दस्त लगा रखें पता ना यू बाव किस गड़ी में मारे गाम माई है जिस दिन सा यह सब किरावान रखी है पर इसका किसी से कुझने भी गड़ता उसते हिम्मत ना किसी मित्तू कहने की इतनी धारा जान है वो अब पता ना कौन सा नहीं आत्याल लाई है आटी फार्टी क्या है यो तम देखते जाहिए अगर यह भाव इस गाम में दो-चार साल रहेगी तो सभी के फास सी लागेगी ना ना यू बात ना पर इसका इलाज के है इलाज उससे तो प्रदान जासे बागे प्रहें हम के च चिना अलेवा चिना लो उसका कुछ पता ना वकद किसका गेट खुड़ा दे है हाँ बई के बात है आपकी जित्थी है जी है अरद देखे महरे वारंड फारंड तो ना आ गये आपके आत मैं जी खोल का देख लो हाँ देख लेंगे कोई डर लग राके क्या है ये अरद तुम्हारी कोई रिपोर्ट पिपोर्ट तो ना करिया है अरे ये तो आर्टी का रिपाई है आर्टी का रिपाई हाँ आर्टी का रिपाई हाँ आर्टी जो हम पिछले मैंने लगा कर आये थे अब आठी लगाओगी तो ऐसे रिपाई आओँगे, अब के होगा? अब मैं इसे लेके प्रधान जी के पास जाओँगी, उनको इसे दिखाओँगी तू, देख तू, तू परधान जी करह सो जाओगी, तू ने वादा करा था. हाँ, मैंने वादा किया था. अगर आप जाएंगे, तो फिर मैं नहीं जाएंगी. हाँ, हाँ, मैं जाओँगा, तू चल. अब तू देख ले भाई विकास. हम थारा कितना भला चाम है अग तेरी बवु हमारी कंपलेंड करती फिरें देखले भाई यो तो लेने का देना अगर तेरी बवु हमारी कंपलेंड करती फिरेगी तो बचाव में कुछ ना कुछ तो हमें भी करना पड़ेगा तौ मैं जानती थे, जिस काम मैं आपको भेज रही हूँ न वो आप नहीं कर पाएंगी क्या कह रहे थे आ परदान जी की पैसा नहीं आ रहा है केंद्र और राज्य दोनों जगे से लगतार पैसा आ रहा है काग्जो में तो इस्कूल के नल भी ठीक हो चुके हैं गाउं में खड़ंजे बिच चुके हैं स्ट्रिट लड लग चुके है और व्रिद्धा पेंचन भी आ चुके है 37 लोगों की पर गाउं में तो कुछ हुआ ही नहीं इतना ही नहीं आप कई घरों में सौचाले भी बनवा चुके हैं कहां हैं वो सौचाले भाई विकास यू सारा पैसा में गाउं की बलाई के लिए तो लगाऊ हूँ और कौण से मेरी कमाई है जो कहिज़े में लगाऊंगा हाँ सही कह रहे हैं परदान जी बात को जाद ना बढ़ावे चला भाई इसी मतारी मारी बढ़ाई है इस तर पूछले यू केच आवे मैं इसे दे दूआ इसकी मूँ दिखाई का सगुन हो जागा देख बहला तुझे और केच ही है परदान जी ने कितनी बड़ी बात कह दी सच मुच परदान जी ने बहुत बड़ी बात कह दी परदान जी आप किरन को रिश्वत देना चाहते हैं बहु इसमें रिश्वत की बात कहजा आगी तुझे हमारी बहु है हम तुझे कुछ दे में इसके बदले में तु हमारी छोटी मोटी बात को नजर अंदाज कर दिये छोटी मोटी बात बता रहे हैं आप इसे पूरे गाउं के विकास का पैसा खाए बैठे हैं आप मैं कहतो रहा हो गहूं मेरा काय सब कुछ ठारा ही तो है तुम बोलना तो सही प्रधान जी मुझे रिश्वत देने की कोशिश मत कीजिए वरना मैं वो हूँ जो इस बात की भी शिक्याद कर सकती हूँ और हाँ गाउं के विकास का जितना भी पैसा आप खाए बैठे हैं न वो निकालिए और गाउं के विकास में लगाई है इसी में आपकी और हमारी भलाई है विकास ले जाए इसा यहां से जाना मंत्री मत बढ़ा है हम चुपा तो इसका मतलब जेपे चड़ती जा रही है ना कर रहा मैं खुछ भी जा तेर बजो हुरताओ कर लिए अच्छा जी राम राम अपुम करो परदान जी से उसका राम तमाम कर दो उसका काम इतनी आसानी से तमाम होने वाला नहीं है वहां मोरत नहीं है विल्लिकर नंगातार है अभी तो इससे बच जाओ इसमें कर नीमत है तो पिर हम के करें संत्रो टेम आने पर मैं बता दूगा के करना है सुनो सुना वो कल आप मेरे साथ डीम कारे ले चलेंगे डीम कारे ले क्यों वो मुझे आटी आई के रिपोर्ट जमा करके आनी है ताकि कारवे हो सके देख ना तो मैं जारार ना जाओगी तू मैं क्यों न जाओँ मैंने आटी आई इसले नहीं लगाई कि उस रिपोर्ट को बैटके मैं ही देखती जाओँ अरे तू तो होगी पागल हमें तेरी गेल पागल ना हो ना अरे नियो गाम के गाम में कारवाई करी जाँ के ये अच्छी बात है के क्या अच्छी बात है क्या बुरी बात है मुझे अच्छे से पता है आप मेरे साथ चलेंगे या नहीं ना मैंना जा रहा ठीक है मैं ही चली जाओँगी तेरी समझ में क्यों नहीं आती है कोई मोर समझ में आपके क्यों नहीं आता ये काम हमारी घर के काम से भी जादा जरूरी है अगर आपको नहीं जाना तो कोई बात नहीं मैं खुद चली जाओंगी अरा तू तो पागद होगी जा जा जाना है साब मेरी घरवाली को मेरा बटा भाई लिए बैठा साब उसे दिवाद दो मैं बड़ा परिशान हो साब साब बहुत परिशान है इसका काम जरूर करा दो साब ना तो कोई दरोगा सुनरा ना छुट्टा पुलीस वाला सुनरा कोई ठाना के चाढ़ी सारी देगे देगे अःः देख रहा हूँ प्लिज साहब, बसकरा दो इस काम को बिल्कुल आप जाये, बिल्कुल चिंता मत कीजे ठीक है साहब जी गुड आपनूं सर गुड आप्टरनून, बैठिये थैंक यू बताईए, क्या बात है सर ये मैंने आटिया ही लगाई थी ये उसका जवाब आया है बताईए, आप क्या चाहती है सर मैं निस्पक्ष जाद चाहती हूँ ठीक है, मैं कराता हूँ ठैंक यू सर नमस्कार सर जी जी नेक्स्ट ओरम उसके थी जी परेयर मैंने सर बताओ, ना रोड की व्यवस्था है, कुछ भी नहीं ना खड़नजे कौन सा गर है? यह वालाय जी, यह है जी करिंदेवी जी का गर गर पे है कोई क्या? जी कहिए, आपने जो कंबलाइन किया था, उसका जांच के लिए हम आया है अच्छा, जी आईए ना, आप ही चलिए और हमें दिगाते जाईएगा, तो कैसा रहेगा? बिल्कुल सही रहेगा, आईए सर तर देखे, नाली की कोई वेवस्था नहीं है, पानी कैसे बहरा है, देखे ये देखे, ये पुलिया बनी और बनकी तूट भी गई, नोट कीजिए आईए सर ये देखे, लिख ली चीए सर ये देखे, ये स्कूल का नल है, कब से खराब है कुछ नहीं पता, और बच्चों को पानी पीने के लिए पड़ोसियों के घर जाना पड़ता है नोट करो आईए ये देखे, नोट करो सर, ये देखे, इधर से लेकर के इधर तक सब लोग कटिया डालकर बिजली जलाते हैं नोट करो और इधर, तरकारी सौचाले होना चाहिए था, लेकिन है नहीं ये देखे, नाली की कोई वरस्था नहीं है, पानी ऐसा ही जा रहा है और गंदगी कितनी बढ़ती जा रही है सर, आप इंसे पूछ लीजे आपका गर में सरकाई सौचाले है क्या? साई लेटिन तो परधान खा गया, हम तो अपने पास से बना रहे है नोट करो और कोई सुईदल? हमारे कुछ नहीं है ओके आईए सर, ये देखे, इस गली में आज तक एक भी इट तक नहीं लगिए आईए परधान जी, क्या हो रहा है? कोई कावान तो होई नहीं रहे काम करा रहे है साब कुछ नहीं हो रहे है, मैंने सारे गाम गुंगाम के देख लिया अधी आप आईए, मैं बताता हूँ जो बता रहा है, आप मुझे यहां बताईए अधी आप आईए तो साही आप जा के सुनिये इनका जी सर आहां जी आप बताईए किया आपका जान का रही है राद मुझा को जान का रही नहीं मेरे पेट में तो गुड़गुड हो रही है मैं तो लेटिन करने जान का चिकटरी साब जितना पैसा चाहिए मुझे बताओ यह मामला यह लिप्टाओ कैसी बात कर रहे हो प्रदान जी यह बहुँ आपके गौकी है और आप इन्हें अच्छी तरह से जानते होंगे यह तो जलेके सभी अधकारियों को हिलाया हुआ है और सब को पता है कि गऌए के प्रिकास कारियों की जांच करा रही है मुझे तो डर है कि कहीं यह बात मीडिया में ना चली जाए कोई तो रास्ता होगा सारे रास्ते तो आप खुद बंद करें बैठें हैं आखरी रास्ता तो यही औरत है यदी मान जाए तो नाना वो मानने वाले नहीं है कोई और रास्ता पताओ आखरी रास्ता तो यही औरत है यदी मान जाए तो चलो अच्छा बात हो गया है अच्छा बात हो गया है अच्छा अच्छा आप फिर गया है अच्छा किरन जी मैं जाके रिपोर्ट बना कर आगे बेच तो thanks sir thank you for all this no need for thanks ma'am it is my duty I know sir but nowadays who does this duty yes you are right there are honest people who do their duty very honestly yes you are right sir if you don't have any problem so please come to my home for lunch no no thanks we have to give us a chance to go okay sir we will take a decision quickly and inform you yes sir I just want to say that whatever the government comes from the government will take the government absolutely Namaskar Namaskar प्रदान जीओ के हो रहा कुछ मैं भी तो बताओ भाईयो मैं जो इस गाउं की सेवा कर रहा हूं उसमें ये ओरत बाधा डालना चाहती है मुझे लगता है आपके गाउं के पैसे में से ये कुछ हिस्सा खाना चाहती है पर मैं इसे एक फूटी कोड़ी भी नहीं देने वा प्रदान जीओ अगर इसकी चली तो ये सारे गाउं को बंदवा सकती है तुम लोग चूड़िया पहन लो एक ओरत तुम्हारे पे नहीं समाली जाती परदान जी हम आपके साथ हैं आप चिंता मत करो भाईयो मेरा जो होगा सो होगा पर यो थारा जीना मुश्किल कर देगी एक एक पैसे का हिसाब देड़ा पड़ेगा तुम्हें लहां तक ही तुम पर हाउस टैक्स लग जाएगा जमीन टैक्स लग जाएगा और जो तुम्हारे पास पैसा है उस पर भी टैक्स लग और तुम्हारे सर पे चड़के चबड चबड करेगी और तू रोटी पना करो के रोटी चलो भी आज इसे देखकंगे रोड़ा थारी बहु है उसे भगाओ यहां से नहीं तो हम तुम्हारो अक्को पाणी गेर देंगे हाँ हाँ परदास दी करेंगे सब हम जो अचिक नहीं गहर तो माई से पर बठी की के या अरे मेरे बात तो सुरो, मेरे बात सुरो, मेरे बात सुरो, क्या बात है बाई तम मुझे एक बात बताओ, किसी के घर के बाहर आगे यू कहना का तम अपनी बहु को भगा दो अच्छी बात है बढ़िया बात है जो इंसान गाउं के रहे, जो गाउं के रहे, अब हो रहे है तो सुरुआत है, कल पतना क्यो होगा अरे पिचेटो, क्या कोई मर्द हो तो घर में पांद ररके दिखाओ विकास गाउं के सामना है रहा तू पस्ता होगा इसना पाणाव भूबतना पले रहे है तुमें? हम भुकत रहेंगे, तम जाओ जते हाँ आप सुजारे हैं बन जात करेंगे, बन चानी केरेंगे अरे तिखेत हो जो कुछ गेर नहाँ, जाओ जते अरे भाई बाहर कैसे रुख्का मचरा रुख्का नारी लग रहे हैं नेता बहुले आई है ना तु तो रोडा तो भोगाई थोड़ा बहुत रोज़ा ना में तो कैसी बहु दे दियू हम तेसे दुखी हो लिये मारी तो कटगी जैसे तैसे मुझे तो भाई तेरी चिंता हो अरे तेरी कैसे कटेगी इसकी गयल मेरी कैसे कटेगी मैं रहु इसकी गयल एक मिनट भी अब हाँ समझगे ना अरे भरी पंचात में लोग मेरा मजाक उड़ा रहे हैं और आज आ तो महारे मूँ पर थुकंगी ने अमारे गेट तक आगे लोग हैं भोष बेज जती हुई आ आपका खा रहे है कि तिरी पे की जोर पड़ रहा है सब ऐसे ही सोचते हैं कोई भी गलत कारियों का विरोध नहीं करता तभी तो देश में इतना ब्रिष्टाचार बढ़ता जा रहा है तो तू ब्रिष्टाचार दूर करना ही है कि इस गाम में बिल्कुल अगर मेरे सामने तो मैं नहीं होने दूगी तू मान जा जैसे सवरेरा ऐसे रहले तू क्यों मार भजीता करवा रहा है लेकिन माजी किसी ना किसी को इसके लिए कदम तो उठाने ही पड़ेंगे अरे जिसे उठाना होगा उठालेगा तू नहीं उठाओगी मैं इस अब देखके आग बंद क करके अपना जिवन नहीं जी सकते तुरे दो थोबड़े मार भूआ जमता जीयोगी ये जोश ये ताकत काश आपने गाओं के भले के लिए लगाई होते तो इसका सही इस्तेमाल हो जाता अरे बश्पनो तुम लगोंगा मैं इसके बाप को फोन करता हूँ बुलाता हूँ कि दुखो कैसे कहां? कहते मैं भी सरम लगें मुझे नाद करूँ तू बताओं कैसे कोई बात न crossing कोई बात नि जो बात हो मुझे बताओं ये नह बताओं मैं बताउंगे अपनी छोरों कंपनां गर ले जाओ हमानाचीये यो गर ले जाओं एस इसी कोई बात UP तो हो। सारे को भाव कि पिरे जायों। सपाउं गर मेंनी रुखता। क्यों यू गर का काम निकरती क्या ? अजी काम तो यू बहुत करने और ईतना क्या हम सोच भी निसकते या थारी फेर इज़्जट you करती। अजी क्या भात करने हो। इजब तो ऐसी करे है, के मुकाबला नहीं इसका? तो फिर इसका चाल चलन गलत है? ना, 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 चाल चलन में कोई कमी नहीं है? फिर इसको कोई ऐसी बीमारी है क्या? कोई बीमार नहीं? देखलो, ठीक टाप खड़िए. तो मुझे बताओ ना, क्या बात है फिर? बात यह हो है, सारे में भागी फिरे जा, इसका पाउं गर में ने लुखता. बेट्टा, तु गाम में क्यों भागी फिरे जैसे? पिताजी, पूझो यहा का प्रधान है ना, उसने सारी योजना का पैसा खा रखा है, तो बस मैंने उसकी आठीया ही लगा दी, और जा शुरू होगी. तो सम्धन जी समतों कोई ऐसी बात भी ना है बुराई की? बुरी बात ना है, पर हम ना चाहते हैं भागी फिरे सारी जगें. तो बेट्टा, एक काम करेकर तू ना जायेकर विकास कुई बेच दियागर? पिता जी मैं तो यही चाहती हूँ, पर यह जाते तो नहीं, और अगर मेरे कहने से चले भी गए ना, तो गाओं मैंसे कोई ना कोई ने बहका देता है, और यह उसकी हां में हां मिला देता है. आँ, मैं तो बाह उड़ाऊं जो कोई भी भखा लेगा. एक याई अकल मन पैदा हुई है धर्ती पे. देखो जी, मैं एक बात बताना चाहता हूँ आपको, और यहाबात मन ने सगाएगे टाइम भी कही थी, मेरी लड़की मेरा अभीमान है, इसने गर्व से मेरा सिर उच्चा किया हमेशा, और फेर भी यह दी कोई गलती हो, बेशक इसकी गर्दन काट देना, मैं इसे देखने लेकिन कुछ बाते इसके स्वभाव में हैं, ये घरेलू हिंसा और भ्रस्टाचार होते हुए नहीं देख सकती, तो इसे ही दूर करने के सारे भ्रस्टाचार, देखो जी, अगर ये जिम्मेदारी सब निभाने लग जाएं, तो एक दिन आएगा हमारे समाज में ये भीमार जी नहीं बचेगी, बैयू तो इसका भी बाप है, चले हम तो मारे बसकी नाज की सुनगे, इस औरत का कुछ करो प्रधान जी, आप तो फसे ही हो, आपके साथ हम भी, वा तो हमें मरवा के छोड़ेगी, मैंने कहता ना ठेके दार, वो सेरनी है सेरनी, हम तो परिशान है, औ किया जाता है, शेरनी का तो शिकार ही किया जाता है, काडू, तु ऐसा कर, पहले जाके पैंशन बटवाते, और जितने नड़े न उन्हें समपू ठीक करवाते, जो भी खरंजे ओर रंजे टूटे पड़े, उन्हें मिट्टी विट्टी टिलवाके, पिपेर करवाते, कर दूटी यहां? हाँ, के बात है? पता हिएं तही पतानी कहां मर रही है, रस पृद्धान जी पैंशन मठवारे है, पैंशन, पैंशन मिल लएखा है, अभी लाता हूं बूलाएक है, जो भर समनद भी हम जगा जाए, खीक है राम राम जी राम राम जी पुर्दान जी पैंसन बटवा रहे हैं लो अपने नाम के अगर साइंड करो बस ऐसी करो प्रदान जी की बैटक पहुंचा दियों ठीक है जी राम राम और घर में सब ठीक है बस बड़ी है जी पर मेरे माद एकी कहीं क्यों क्या बात होगी अरे प्रदान के काग जमाओ लाग रहें पैंसन के रहा कोई पेंचन ने मिलने के उसबोग के कहने से बड़ी पेंचन मिल री होगी तम है को पता किया जी वहां कुछ नहीं हो सर आपने पूरा गाउं को जाके ग्राउंड पर देखा बिल्कुल देखा जी गुट वेरी गुट तो आप क्या सोचते हैं हमें करवाई करनी चाहिए बिल्कुल जी जिरूर करना चाहिए ठीक है माजीदे को तुम करन की बुठाइ करे ही आज उसी की वज़़ा से पिल्सर मिल ले तुमें हाँ बहुत अच्छे बहुत अच्छी बहु आई हो मैं तो विकास के बहुत को बहुत बेकार समझे थी उसने तो बहुत अच्छा काम किया ये बात तो ठीक कहई रही है क्या सोच रहे हो क्या बात आज बात भी नहीं कर रहे बस सू नहीं है क्या मेरा तो अभी सोने का मन नहीं है तू के सोच रही है तिरा ऐसा करने ते मैं बदल जाओंगा मुझे ते तरे तलाग चीए बस वो तो मैं नहीं दूँगी उसके बदले कुछ और लेना है तो बोले लो पर मुझे तो लेना है आपको पता है तलाग एक की मर्जी से नहीं होता उसके लिए दोनों की मर्जी होना जरूरी है मैं तकडा सा वकील करूँआ तकडा सा? वहाँ कोई कुछ्टी थोड़ी करनी होती है अरे बड़ा वकील करूँआ बड़ा वकील भी बिनाकारण तलाग दिलवानी सकता अच्छा और आपके सोच भी मतले ना कि मैं आपको तलाग दूँगे चुकि मैं एक हिंदुस्तानी नारी हूँ जो अपनी पती को छोड़ नहीं सकती और आपकी जानकारी के लिए आपको पता दू तो वो पास में लेटी भी अपनी पती से संपर करें सूचना समाप पतानी साथ सुगा से कहां लापते हैं और ना फून लग रहे काडू तू उस पर नजर रखिये वो डीम के ओफित जरूर जाएगी ठीक है जी टिल्लू तू विकास बुला जा बुला के हम् पतानी कहां चले गया जी इनका फोन भी बंद है चलो में खुद ही चली जाती है अच्छी राम राम परदान जी राम राम भाई आविकास बैठ परदान जी मुझे बुला रहे थे के बात थी रहा ऐसी बात इहां ना हुआ करते आप उत्तरा भाई विकास तु अपनी बहुसर चुटकारा चाव है ना हाँ जी हाँ जी चुटकारा तो दिलवा दूगा और सोच ले मैं जो कहूंगा वो बोलना पड़ेगा हाँ जी बिलकुल जो तम कहोगे वो हम बोल दूआ तम चिंता मत करो तम तो कितने बड़िया आदमी हो जो इतना सब कुछ हो गया फिर भी तम हमारा साथ दे रहे हो रहा भाय वीकास मैं तो कहां का भुला करना चाहूं यह ले एहं इतने पैसे पर्दान जी अ्रहे वीकास् तू हमारा खास आदमी है और तेरा ख्याल करना तो हमारा फठाज है अच्छा परदान जी अरूप इतने पैसे एसाना ले जापते लें एह इसमेला पैट के वो तो चली गई? अब तुमारा काम है पुलिस से तो मैंने पूरी सेटिंग कर दिया गुट गुट कॉंग्रेचुलेशन्स आपकी इस हिम्मत की वज़े से ही इस भरस्ट अचार का फुलासा हुआ है तुमें समझो कुछ कारवाई होगी? जी, डेफिनिटली जब तक आप घर पहुँचेंगी कुछ न कुछ कारवाई अवश्य हो जाएगी तुमें तो बस यही चाहती हों कि गाउं के विकास का जो भी पैसा है वो सिर्फ गाउं के विकास में लगे बस जरूर लगेगा जब तक आप जैसे लोग हैं लगना ही चाहिए अवश्य लगेगा थैंक यू सर अच्छे सर नमस्कार माँ माँ अरी कहां गई तू अरे कैसे रुख के दे रहां ये बात होगी ले मोज कर इतने पैसे अरे इतने पैसे कोई सा आगी तेर पर माँ तू कुछ पुछे मत बस ये रख ले तू आज तो हमें सब समिश्याओं से चुटकारा मिल जागा भाया मैं तेरे बार समझी ना ये कांसा आए तेरे पर इतने पैसे अरे ये पैसे परधान जी ने दिये हैं और कहिए मोज कर तेरी जो भी समस्याओगी उनतर तुझे मैं चुटकारा दिलाओंगा और तेरी बहुते भी चुटकारा दिलाओंगा बेशरम हो तो बेशरम, अरे कहीं काला मूख करके डूम बढ़ो, पतानी कौन से जन्मों के अच्छे कर्मों से, ऐसी देवी के इस घर में कदम पढ़े थे, करोड़ों में कोई भाग्यसारी होता है, जिसके घर में ऐसी बहू या बेटी हो, देवी थी वो देवी, अरे तुम मैं नहीं पता, पर मैं एक अनुहनी के आठ सुन रहा हूँ, मुझे नहीं लगता, जिस देवी के कदम इस घर में दुवारा पढ़ेंगे, ए भगवान, यह दिल क्यों बैठा जा रहा है, ऐसा क्या होने जा रहा है, क्या बच्तमीज है यह, कौन हो तुम लोग, अरे, कहा लेके जा रहा है हो, छोड़ो मुझे, मैंने कहा छोड़ो मुझे, छोड़ो, अच्छा, तो यह बात है, करो जो थारे, मन में, बस, जिन्दा मत छोड़ देना, वरना यह हमें नहीं छोड़ेगी, बहुत थदरनाक है, छोड़ो, छोड़, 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 पसा तक्तर, यह व सेजले है हम मותड़ो, इसाली धिस B больше प्रदक्वार देता कि हॹू़ेगी, प्रूड़, झाइक कैना, यह हमें तक मु Yoshida नहीचbit ऑसको कि छाफेना, यह भू़ो यहीं छोड़ supposed to work. भीक केचा है यहीं का आया जितता। कि दूआ अवार अॉब आए चेजड़ और दुट में चौर! चौर! झाल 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 परदान ये कोई अबला नहीं है और नहीं आज ये अकेली है आज इसका पती इसके साथ है इसका परिवार इसके साथ है झाल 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 हुए हुए यह हुए खार आए लग एड़ा मैं एड़ा मैं जो मैं खारओवा लिक्ष बार बार अड़ा भी घर जुचके लिवाएवगा इसा। बार अश्यार लिवाएवच्व एड। बच पेटे बच। भुछ ज्रजा मिल गिगा अरी जो हरिक के दर्द में कामाथ देख्षिन उसे कफी अक्यलानी चोडते हैं उपको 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 अपनों को हाथ में बचलो सब्सक्राइब तरह काणनामों की बढ़ते अचार की फादा हमारे पास आज़ चुकी है अब तरह दी उत्रोज जगें, काम नहीं, शेल है हुआ है ईत्हा बडार सबसे पहले मैं धन्यवाद करना चाहूंगे हमारे जिलाजी लारी जिन्होंने मुझे इस काबिसा में इस सम्मान की काबिसा में जिन्होंने इस शुकारे में मेरा साथ दिया और मुझे पर विश्वास चाहूंगे और मैं धन्यवाद देना चाहूंगे इस पूरे गाउं यह सम्मान है ये सम्मान है इसमान की पीछे बढ Warum आप हो को जिनके बिना इस संभभ ही नहीं नहीं जिनकी होने इन सब के पीछे घरे जिनके बिना इस विवातों से अंचान होते हुए, ना चाहते हुए, मेरा साम दिया, और मेरी इज़त, मेरे जीवती, दोनों को बचा है, और वो है मेरे पती पती, श्री विकार जीवती, मैं चाहती हो कि आप भी यहां पर आए, क्योंकि आपके बिना यह सम्मान अजूरा है. क्योंकि आपके बिना यह सम्मान अजूरा हुए, और मेरे जीवती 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 हुए, औ और अंत में मैं बस यही कहना चाहती हूँ बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ इस देश के संस्कारों को पुना जिवित कर एक बार फिर से इस देश को विश्वमें धर्म गुरु बनाए नमस्कार अपनी ननद संग मेल के गंगा जमु नासी फिर सब रिष्टों को दिल से निभाओ औरे सकीरी वारी जाओ औरे सकीरी लग जई लाग पिया की मेरे मन में सैया की मेरे मन में वारी वारी जाओ बड़े से घर में मैं तो बड़के बिटी आसी हेरी मिल जुल करके खुश हाली लाओ री सकीरी